केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने गुरुवार को पेट्रोल-डीजल की कीमतों में दो रुपये पचास पैसे प्रति लीटर की कटौती का ऐलान किया। इस ऐलान के बाद शुक्रवार को दिल्ली में पेट्रोल की कीमत घटकर इक्यासी रुपये पचास पैसे प्रति लीटर हो गई है। वहीं मुंबई में ये नब्बे रुपये के दायरे से नीचे आकर छियासी रुपये संतानवे पैसे प्रति लीटर की दर से बिक रहा है। गौरतलब है कि उपभोक्ताओं को राहत देने के लिए केंद्र ने डीजल पेट्रोल पर उत्पाद शुल्क में एक रुपये पचास पैसे की कमी की है और पेट्रोलियम का खुदरा काम करने वाली सरकारी कंपनियों को भाव एक एक रुपये प्रति लीटर कम करने और उसका बोझ खुद वहन करने के लिए कहा गया है। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने राज्यों से भी वैट में कटौती करते हुए कीमतों में कमी करने की सुझाव दिया, जिसके बाद 12 बीजेपी शासित राज्यों और जम्मू कश्मीर ने दो रुपये पाँच पैसे की और कमी कर दी। इस तरह से इन राज्यों में तेल की कीमतों में पाँच रुपये प्रति लीटर तक की कमी आने की संभावना है। दिल्ली में पेट्रोल की कीमत घटकर इक्यासी रुपये पचास पैसे प्रति लीटर हो गई है। एक दिन पहले यानी गुरुवार 4 अक्टूबर को दिल्ली में पेट्रोल की कीमत चौरासी रुपये प्रति लीटर थी। टैक्स कटौती के बाद दिल्ली में शुक्रवार को डीजल बहत्तर रुपये पंचानवे पैसे प्रति लीटर मिल रहा है। मुंबई में पेट्रोल की कीमत घटकर छियासी रुपये संतानवे पैसे प्रति लीटर और डीजल की कीमत सतहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे प्रति लीटर हो गई है। गुरुवार को मुंबई में पेट्रोल की कीमत इक्यानवे रुपये चौंतीस पैसे और डीजल की कीमत अस्सी रुपये दस पैसे थी। कोलकाता में शुक्रवार 5 अक्टूबर को पेट्रोल का रेट तिरासी रुपये पैंतीस पैसे प्रति लीटर और डीजल का रेट चौहत्तर रुपये अस्सी पैसे प्रति लीटर हो गया है। चेन्नई में 5 अक्टूबर को पेट्रोल चौरासी रुपये सत्तर पैसे प्रति लीटर और डीजल सतहत्तर रुपये ग्यारह पैसे मिल रहा है। इस तरह नोएडा में शुक्रवार 5 अक्टूबर को पेट्रोल की कीमत उनासी रुपये आठ पैसे प्रति लीटर और डीजल की कीमत इकहत्तर रुपये दस पैसे प्रति लीटर है।
For more information, log on to www.glibs.in.